Friends, welcome back in my YouTube channel. Today we will discuss about equine castration और equine castration और donkey castration. ये जो है सर्जरी के हिसाब से बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। एग्जाम में कभी-कभी आता है कि Donkey की Castration लिखें और यहाँ तो एक क्वेश्चन आता है कि इक्वाइन की Castration लिखें, सेम ही होता है। सो आज हम इसके बारे में पढ़ेंगे। इसका आता है कि प्रोसीजर इसका लिखें, मगर हम पूरा का पूरा Castration इसकी पढ़ते हैं, इक्वाइन की या Donkey की Castration पढ़ते हैं। पहले हमने सुनी होगी डॉग की हम, अ, करते हैं Castration और कैट की हम ओवरियोहिस्टेरोटॉमी ओ एच ही करते हैं, मगर ये जो है लार्ज एनिमल में होता है इक्वाइन Castration या Donkey में हमारे में। तो पहले तो हम देखेंगे कि Castration हम किससे कहते हैं। Castration की मैं आपको Definition बता दूंगा। Castration में हम जो है मेल एनिमल से जो टेस्टिस होते हैं उसको हम रिमूव करते हैं, उसको, उस प्रोसेस को हम कहते हैं कि ये Castration है। जैसे ही उसके मेल एनिमल से कैस्ट्रेटेड, अ, कैस्ट्रेटेड तब हम उसे कहेंगे जब उसके हम टेस्टिस जो है रिमूव कर देंगे, वो होगा कैस्ट्रेटेड एनिमल। ये उसकी Definition है। उसके बाद इक्वाइन Castration को समझने के लिए दो टर्म हमें समझना ज़रूरी है। दो टर्म के कौन से हैं ये? एक होता है इन्वेसिव Castration, दूसरा होता है नॉन इन्वेसिव Castration। अभी जो इन्वेस-, इन्वेसिव Castration होती है उसमें हम एमस्क्यूलेटर instrument यूज़ करते हैं, और जो नॉन इन्वेसिव Castration होती है जिसमें हम बर्डिजो instrument यूज़ करते हैं। ये बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये फिल इन the blanks में भी आता है, एमसीक्यूज में भी आता है। ये अब हम एमस्क्यूलेटर और बर्डिजो में इन्वेसिव और नॉन इन्वेसिव में क्या फ़र्क है, सिंपली मैं आपको बताता हूँ कि इन्वेसिव Castration में हम एमस्क्यूलेटर तब यूज़ करते हैं जब हम सर्जरी करते हैं, मतलब, ए, स्क्रोटम को या टेस्टिस को सर्जरी से बाहर निकाल के फिर हम क्रश करते हैं एमस्क्यूलेटर से, मतलब सर्जरी करके एमस्क्यूलेटर यूज़ करते हैं, करेंगे तो हम उसे कहेंगे इन्वेसिव Castration है ये। अगर हम डायरेक्ट बर्डिसो से एनिमल को कैस्ट्रेटेड करेंगे, डायरेक्ट जैसे हम, अ, मेल गोट में करते हैं, तो डायरेक्ट हम बर्डिसो यूज़ करते हैं, उसमें ना ही हमें इंसिशन देने की ज़रूरत होती है ना कुछ, डायरेक्ट हम बर्डिसो instrument टेस्टिस पर रख के उसको क्रश करते हैं, वो मेथड होता है नॉन इन्वेसिव। और जो हम सर्जरी करें जिससे हम इंसा-, इंसिशन दे के फिर एमस्क्यूलेटर से क्रश करें, उसे हम कहते हैं इन्वेसिव Castration। ये दोनों में डिफरेंट है। अभी इक्वाइन Castration में मटेरियल कौन सा हम रिक्वायरमेंट होगा या instrument कौन से यूज़ करेंगे, हम स्कैल्पल हैंडल यूज़ करेंगे विथ ब्लेड, सुचर मटीरियल हमारे पास हो, सीजर्स हो, एमस्क्यूलेटर हो, क्योंकि ये इन्वेसिव Castration है तो हम-, इसमें हमें एमस्क्यूलेटर की ज़रूरत पड़ेगी और फोरसेप यूज़ करेंगे, ये हमें instrument चाहिए। उसके बाद हमें प्री एनेस्थेटिक ड्रग्स कौन सी देनी है, मतलब, अ, एनिमल को अनकॉन्शियस करने के लिए कौन कौन सी ड्रग्स हम यूज़ करेंगे बिफोर सर्जरी।
तो सबसे पहले हम डेटोमाइडिन यूज़ करेंगे। डेटोमाइडिन कितनी हो, 0.5 एम एल या 0.5 सीसी हम यूज़ करेंगे डेटोमाइ डेटोमाइडिन। उसके साथ साथ हम एसिप्रोमाइजिन भी देते हैं 0.5 सीसी, वो भी होगी, मतलब 0.5 एम एल। 0.5 एम एल हम डेटोमाइडिन देंगे और उसके साथ साथ 0.5 एम एल एसिप्रोमाइजिन देंगे प्री एनेस्थेटिक ड्रग्स में। और जनरल Anesthesia में हम क्या क्या देंगे, डाइजीपाम देंगे 1 एम एल, उसके साथ केटामिन देंगे हम 1 सीसी या 1 एम एल। ये हम इनका डोज है जो नॉर्मल हम हमने ये जो Equine Castration थी वो हमने हमें टीचर ने हमने सामने करवाई थी। जो भी मेथड हमने यहाँ पे लिखा है वो जो जो टीचर करता गया वो लिखा हुआ है, वो बहुत सिंपली है और इंशाल्लाह आपको समझ आएगा। उसके बाद हम इसका पढ़ेंगे प्रोसीजर क्या होता है। अभी हम इसका प्रोसीजर पढ़ेंगे। हम प्री एनेस्थेटिक ड्रग्स पढ़ के आए कि हम हमें अनकॉन्शियस करने के लिए कौन कौन सी ड्रग देनी होगी। अब प्रोसीजर में हम क्या करेंगे, ये भी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है कि Equine Castration में हम एनिमल को डोर्सल रिक्यूबेंसी में रखेंगे। डोर्सल रिक्यूबेंसी में एनिमल को हम प्लेस करेंगे। उसके बाद अभी एनिमल फुल अनकॉन्शियस हो चुका होगा। उसके बाद हम इंसिशन जो है स्क्रोटल जो स्किन है हमारी टेस्टिस के ऊपर, वहाँ पे हम इंसिशन देंगे। इंसिशन देंगे किससे, स्केल्पल हैंडल, स्केल्पल हैंडल से। उसके बाद जो टेस्टिस हैं वो स्क्रोटम से बाहर आ जाएंगे। जैसे हम स्किन पे इंसिशन देंगे तो टेस्टिस जो है नीचे से थोड़ा जोर देंगे तो बाहर आ जाएंगे स्क्रोटम से। उसके बाद जो नीचे वाली स्पर्मेटिक कॉर्ड नर्व होगी उसको हम अलग करके वहाँ पे लाइगेशन करेंगे। जैसे ही हम टेस्टिस बाहर निकालेंगे तो हमें नर्व मिलेंगी, वहाँ से जो स्क्रम स्पर्मेटिक नर्व होगी उसको हम लाइगेशन करेंगे विक्राइल सुचर से। विक्राइल सुचर से हम क्या करेंगे, नीचे से उसको लाइगेट करेंगे। लाइगेट करने के बाद वहीं पे हम एमस्क्यूलेटर जो हम पढ़ के आए थे इन्वेंसिव Castration में, वो वहाँ पे प्लेस करेंगे लाइगेशन के नीचे। और जो हमारी स्पर्मेटिक कॉर्ड की नर्व है उसको हम क्रश करेंगे एक मिनट तक। एमस्क्यूलेटर इस शेप का होता है, उसमें सीजर बहुत ही है, पूरा का पूरा बना होता है, वो नीचे रख के हम इसको ऐसे क्रश करेंगे। क्रश करते रहेंगे एक मिनट तक तो वो जो नर्व है वो अलहदा हो जाएगी और जो हमारे टेस्टिस हैं वो अलग हो जाएंगे। टेस्टिस हम इसको सर्जरी से भी निकाल सकते हैं, मतलब ब्लेड से या सीजर से भी काट सकते हैं, मगर एमस्क्यूलेटर हम यूज़ करते हैं इसमें। एमस्क्यूलेटर से क्रश करके टेस्टिस को बाहर निकालेंगे। उसके बाद हम ब्लीडिंग चेक करेंगे कि ब्लीडिंग कितनी हो रही है, क्या हो रहा है, और उसको हम फोरसेप से बंद करेंगे, आर्टरी फोरसेप से। उसके बाद ये यही प्रोसेस हम दूसरे जो टेस्टिस है, हमारा दूसरा टेस्टिस होगा उसमें हम रिपीट करेंगे सेम टू सेम जो मैंने बताया। अगर समझ नहीं आ रहा तो स्क्रीनशॉट ले लें। तो दूसरा ये प्रोसेस हम सेकंड जो टेस्टिस हमारा बचेगा उसमें भी ऐसे ही हम आ, उसको प्रोसीजर अप्लाई करेंगे और जो भी हमारी ओपनिंग ओपनिंग होगी अब उसको हम सिंपल कंटिन्यूस सुचरिंग से बंद करेंगे और सुचर कर देंगे।
उसके बाद यह भी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से होता है कि Equine Castration में कौन कौन सी complications होती हैं, क्या क्या होता है, दूसरा क्या क्या होता है। complications में हेमाटोमा होता है, वाउंड इन्फेक्शन होता है और ट्रामा होता है। यह भी कभी कभार एग्जाम में आता है कि Equine Castration लिखे, Equine Castration लिखें और उसकी complications क्या क्या होती हैं। हेमाटोमा, वाउंड इन्फेक्शन या ट्रामा, ये इसकी complications हैं। और post operative care में क्या क्या करेंगे हम, जाहिर सी बात है Equine की हम Castration करेंगे तो उसकी हमें प्रोसीजर के बाद हमें उसकी केयर करनी होगी। केयर करने के लिए हमें उसको एंटीबायोटिक देनी होगी, पेन किलर देनी होगी, ज़ाहिर सी बात है जैसे एनिमल को पेन ना हो। और वहाँ पे हम टेस्टिस पे कोल्ड हाउस भी बना सकते हैं, मतलब आइस वगैरह से, जैसे उसमें ज़्यादा हीट अप ना हो। और उसके साथ साथ हम non steroid anti inflammatory drugs भी एनिमल को यूज़ करेंगे 24 आवर्स तक, ताकि एनिमल जो है पेन से रिलीफ रहे। यह था आज का हमारा टॉपिक Equine Castration। इंशाल्लाह नेक्स्ट टॉपिक, नेक्स्ट लेक्चर में दूसरे टॉपिक के साथ आएंगे। अगर आपने हमारे channel को Subscribe नहीं किया है तो Subscribe कर दें for further videos. Thank you so much.